यूपी चुनाव के लिए राजनाज सिंग भी चुनाव प्रचार में जुटे हुए हैं लखनों पहुचे राजनाज सिंग ने एक बार फिर भाजपा की बड़ी जीत का दावा किया है उन्होंने कहा कि उत्तरप्रदेश में विकास के मुद्दे पर हम चुनाव लड़ाएं और विकास के काम पर ही हमारी चीत होगी उन्होंने कहा कि भाजपा तीन सौ से ज्यादा सीटे जीतेगी और राजनाज सिंग से बाचीत की एबिपी गंगा के समवाद दाता शैलेश अरोडा में पहले चरण का चुनाव प्रचार जो है लगबग खत्म होने को है भारती जंता पार्टी के सभी शीर्ष नेता इस समय जमीनी स्तर पर जगा जगा जा रहे है रेडियाव सभाय करें हमाई साथ में समय रक्षा मंतरी राजना सिंग जी है जो आज शाजापूर जा रहे है का लिक्रम है और पूरी शीर्ष नेता तो जो है इस समय कह सकते जमीन पर है अपने प्रत्याशियों के भारती जित्ता पार्टी वो शांदार कामयाभी हासिल होगी उत्तर पर मैं कह सकता हूं पिछली बार जितनी सीटों पर भाजपा को विए प्राप थोई तो से अधिक क्या उमीडे करे जनता क्या किस वर्ग पर सबसे आधा ध्यान होगा पाटी वैसे जन सामान के लिए काम करने वाली है और अब्रदेश अक्याल का भीकास करने और सभी सच्छाई को भी स्विकार करते हैं कि भारत की ताकत दुनिया में बढ़ी है अंतरासी मंचों पर भारत की माननेता पहले की कंपर जिन में काफी बढ़ी है तो सवावी कुरूप से लोगों का समर्फन भारती जिल्टा पार्टी को प्राप्त होगा तमाज के रहने वरे गरीब तपके के लोगों को भी उनके जीवन अस्तर को उपर उठाने के लिए जो जो भी कदम उठाए जाता है हमरी सरकार ने और हमरे प्रणाम मंत्री जिन में उठाए है लखनाओ के सांसद है और लखनाओ में कई लोगों को पहली बार मौका दिया गया है उन प्रत्याशियों से क्या उमीद करते है ट्रदर्शन और एक सीट विश्ली बार छूट गई थी लखनाओ की सभी सीटों पर भारती जन्ता पार्टी को भी एक राप्त हो गज विसा चली शार लगवी पिकांगा लंग रग।